गुड मॉर्निंग बच्चों, आज के इस लेक्चर में आप लोगों का स्वागत है। अपने कंपनी लॉ के सिलेबस के अनुक्रम में हम लोग की जो पढ़ाई चल रही है, उस क्रम में पिछले लेक्चर में मैंने आपको जो बातें बताई, उम्मीद है उनको अब तक आप पढ़कर अच्छे से समझ चुके होंगे। अपने आज के लेक्चर में हमें मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन यानी संगम ज्ञापन के बारे में पढ़ना है। मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन यानी संगम ज्ञापन यह कंपनी का एक महत्वपूर्ण दस्तावेज होता है। जैसा कि हम लोगों ने अपने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि कंपनी जब रजिस्ट्रेशन कराने जाती है तो उसे मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन प्रस्तुत करना पड़ता है। इस मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन का जो गठन होता है या जो आप कह सकते हैं कि इसका जो आवश्यक तत्व होता है यानी जिनसे मिलकर के बना होता है, उनके बारे में जानना अनिवार्य है। जब हम मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन की बात करते हैं तो इसको समझने के लिए हम इसको कुछ भागों में बांट सकते हैं, जिन्हें आप कह सकते हैं कि ये एक एसेंशियल एलिमेंट है या इस या निगमन की आवश्यक शर्तें हैं कि मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में इन चीज़ों को होना चाहिए। कंपनी अधिनियम की धारा चार दो के अनुसार अगर हम देखें तो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के मुख्य रूप से पांच खंड होते हैं। पहला नेम क्लास, जिसे नाम खंड कहते हैं। दूसरा रजिस्टर्ड ऑफिस क्लास, जिसे रजिस्ट्रित कार्यालय खंड कहते हैं। तीसरा ऑब्जेक्ट क्लास यानी उद्देश्य खंड। चौथा लाइबिलिटी क्लॉज यानी दायित्व खंड। और पांचवा कैपिटल क्लॉज यानी पूंजी खंड। इन पांच क्लॉजेस से मिलकर के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन का गठन होता है। अब हम इन क्लास को देखते हैं। नेम क्लॉज यानी जिसे आप नाम खंड कहते हैं।
नाम खंड का मतलब नेम क्लास का अर्थ है कि यह जो खंड है, यह जो क्लास है, ये बताता है कि कंपनी का एक नाम होना अनिवार्य है। बिना नाम के किसी कंपनी का रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकता। कंपनी का जो नाम होता है वह उसके व्यक्तिगत अस्तित्व का एक प्रतीक होता है। और चूँकि कंपनी एक विधिक व्यक्तित्व प्राप्त करने जा रही है, इसलिए कंपनी का कोई ना कोई नाम होना आवश्यक है। इसीलिए कहा जाता है कि कंपनी का नाम उसके एक व्यक्तिगत अस्तित्व का प्रतीक होता है। लेकिन यहाँ पर यह सावधानी अवश्य बरतनी है कि नाम ऐसा होना चाहिए जो किसी अन्य कंपनी का नाम ना हो या किसी अन्य कंपनी के नाम से मिलता जुलता ना हो। कंपनी अपनी सुविधा के अनुसार अपना कोई भी नाम चुन सकती है। बस नाम ऐसा होना चाहिए जिस पे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कोई रिस्ट्रिक्शन ना लगाया गया हो। कंपनी का नाम उसके पहचान के लिए बहुत अनिवार्य होता है। कंपनी के नाम का निर्धारण करते समय यह भी ध्यान रखना चाहिए कि जो कंपनी का नाम है वह निश्चित रूप से विधिक प्रावधानों के अनुरूप होना चाहिए, नैतिक मानकों के अनुरूप होना चाहिए और सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा रिस्ट्रिक्टेड नहीं होना चाहिए। अगर रिस्ट्रिक्टेड है तो फिर वह नाम आप नहीं बना सकते कंपनी का। इसके बाद जो दूसरा महत्वपूर्ण क्लास है वो है रजिस्टर्ड ऑफिस क्लास। हाँ, एक बात और है, जब हम नाम की बात करते हैं, जो हमने भी नेम क्लास देखा, तो नाम में एक बात हमें और ध्यान रखना होगा कि अगर सदस्यों का दायित्व क्या सीमित होता है, अगर उस कंपनी के सदस्यों का दायित्व सीमित होता है तो नाम का जो अंतिम शब्द है वह लिमिटेड होना चाहिए। और अगर प्राइवेट कंपनी है और सदस्यों का दायित्व सीमित है तो जो नाम का अंतिम शब्द है वो प्राइवेट लिमिटेड होना चाहिए। ठीक है ना। इस शब्द से इस बात का ज्ञान मिलता है बाहरी व्यक्तियों को कि सदस्यों का जो दायित्व है वह सीमित है।
इसके बाद जब हम रजिस्टर्ड ऑफिस क्लास की बात करते हैं, यानी रजिस्ट्रीकृत कार्यालय खंड की बात करते हैं, तो जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वह यह है कि अधिनियम की धारा 12 बताती है कि निगमन के 30 दिनों के भीतर कंपनी को अपना पंजीकृत कार्यालय स्थापित करना होगा। और स्थापित करना ही काफ़ी नहीं है, इसकी सूचना रजिस्ट्रार को देनी पड़ती है। यानी निगमन हुआ तो निगमन के 30 दिनों के भीतर आप अपना रजिस्टर्ड ऑफिस जो है वह स्थापित करिए और उसकी सूचना रजिस्ट्रार को दीजिए। यदि कोई कंपनी चाहे तो अपने पंजीकृत कार्यालय का स्थान परिवर्तन कर सकती है, लेकिन इसकी प्रक्रिया है। ऐसा वह केवल अंशधारकों के द्वारा विशेष प्रस्ताव पारित करवा करके ही कर सकती है। यानी अगर कंपनी को अपने रजिस्टर्ड ऑफिस का स्थान बदलना है, चाहे वो उसी शहर में बदले या उस शहर से दूसरे शहर में ले जाना चाहे, तो उसे अपने पंजीकृत कार्यालय का स्थान बदलने के लिए अंशधारकों के द्वारा एक विशेष प्रस्ताव पारित करवाना पड़ेगा और उसके पश्चात ही वह स्थान परिवर्तन हो सकता है। और अगर ऐसा परिवर्तन होता है तो ऐसे परिवर्तन की सूचना 30 दिनों के भीतर रजिस्ट्रार को भेजनी होगी। तो यह जो प्रावधान है धारा 12 का, ये कंपनी को अपने ऑफिस को बदलने का या ऑफिस को बदलने की अनुमति, रजिस्टर्ड ऑफिस के स्थान को बदलने की अनुमति देती है। हाँ, एक बात अवश्य महत्वपूर्ण है कि अगर पंजीकृत कार्यालय का जो स्थान है, जो ऑफिस का स्थान है, वो हम एक राज्य से दूसरे राज्य में परिवर्तित करना चाह रहे हों, यानी यदि कंपनी चाहे कि वो अपना ऑफिस एक राज्य से हटाकर दूसरे राज्य में ले जाए, तो ये थोड़ा कठिन काम है।
क्योंकि इसके लिए फिर मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में परिवर्तन करना होगा। Article sorry section thirteen clause four का ये जो प्रावधान है वो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रावधान है। ये प्रावधान कहता है कि यदि रजिस्ट्रीकृत दफ्तर को एक राज्य से हटा कर के दूसरे राज्य में ले जाना है तो इस प्रयोजन के लिए संगन संगन ज्ञापन में परिवर्तन करना पड़ेगा। ठीक है, और इस परिवर्तन के लिए भी पहले तो विशेष प्रस्ताव की आवश्यकता होगी और उसके बाद केंद्रीय सरकार द्वारा उसकी पुष्टि होनी चाहिए। तो यदि यह जो फॉर्मेलिटी है यह पूरी हो जाती है तो फिर रजिस्ट्री जो पंजीकृत ऑफिस है वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाया जा सकता है। इस मामले पे एक केस है जो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, Minerva Mills Limited versus State of Maharashtra का केस। ये जो मामला था, इस मामले में एक कंपनी अपना दफ्तर जो है वो पश्चिम बंगाल से हटा करके बम्बई ले जाना चाहती थी, ठीक, उस समय का मुंबई। उसके लिए उसने फॉर्मेलिटीज़ को पूरा किया, लेकिन इस मामले में जो राज्य सरकार थी, राज्य सरकार ने आपत्ति किया और आपत्ति यह था कि यदि दफ्तर एक इस राज्य से हट कर के मुंबई चली जाएगी तो राजस्व की हानि होगी। लेकिन न्यायालय ने सरकार के इस तर्क को स्वीकार नहीं किया। न्यायालय का जो मत था, जो व्यू था इस मामले में, वो ये रहा कि न्यायालय ने कहा कि यह कहना कि राजस्व की हानि केवल सुसंगत ही नहीं बल्कि प्रभावशील तथ्य है, गलत होगा, क्योंकि इससे कंपनी को अधिनियम द्वारा जो कानूनी अधिकार दिया गया है वो छिन जाएगा। राजस्व की हानि के बारे में सोचते समय हमको पूरे देश के राजस्व को ध्यान में रखना चाहिए, न कि केवल किसी एक राज्य के राजस्व को। तो इस तरीके से न्यायालय ने सरकार का यह तर्क ठुकरा दिया। इसके पश्चात हम आते हैं ऑब्जेक्ट क्लास पर, यानी उद्देश्य खंड पर। उद्देश्य खंड का जो एक महत्व है, वह इसलिए है क्योंकि जो निगमित पूंजी का स्वामित्व होता है, वह कंपनी में निहित होता है। और वास्तव में यह पूंजी अंशधारकों के अंश से ली गई और उनके भले के लिए कंपनी के पास अंशधारकों के न्यासी के रूप में निहित होती है। अब ऐसी पूंजी को किस कार्य में लगाना है, किस कार्य में लगाया जा रहा है, यह तय करना आवश्यक हो जाता है, ताकि कम से कम पूंजी देने वाले को यह तो पता रहे कि उसने जो पूंजी लगाई है उस पूंजी का उद्देश्य क्या है, किस उद्देश्य के लिए उस पूंजी को इस्तेमाल किया जा रहा है। जब उद्देश्यों का विवरण अंशधारकों को पता रहेगा तो उन्हें अपनी पूंजी सुरक्षित महसूस होगी, उन्हें विश्वास होगा कि उन्होंने जो धन इकट्ठा किया है या कंपनी में जो धन लगाया है वह धन उसी उद्देश्य के लिए इस्तेमाल किया जाएगा जो कि ऑब्जेक्ट क्लास में उद्देश्य खंड में दिया गया है। इसके अलावा किसी अन्य उद्देश्य में नहीं लगाया जाएगा। तो अगर हम ध्यान दें तो वास्तव में उद्देश्य खंड की मुख्य रूप से तीन भूमिकाएँ होती हैं। पहला ये कि अंशधारकों को पता होता है कि उनकी पूंजी किन कार्यों में लगाई जा रही है। दूसरा, कंपनी के ऋणदाता इस बात से आश्वस्त रहते हैं कि उनकी पूंजी किन कार्यों में लगाई जा रही है। और तीसरा, कंपनी का क्षेत्र निर्धारण हो जाता है कि उन्हें किस दायरे में रह कर के काम करना है। तो उद्देश्य खंड की महत्वपूर्ण भूमिका इन तीन कार्यों के लिए होती है। ठीक है, अंशधारकों को पता चल जाता है पूंजी कहाँ लगाई जा रही है, ऋणदाता निश्चिंत हो जाते हैं कि उनकी उनको पता चल जाता है पूंजी कहाँ लग रही है, और कंपनी का दायरा निर्धारित हो जाता है कि उसे किस दायरे में कार्य करना है। जब हम कंपनी के दायरे की बात करते हैं तो कंपनी का ये जो दायरा है ये एक सिद्धांत को जन्म देता है, वो है अधिकारिता का सिद्धांत, यानी डॉक्ट्रिन ऑफ अल्ट्रा वायरस। क्योंकि जब हमने दायरा निर्धारित किया कि कंपनी को इस दायरे में काम करना है, यानी जो उद्देश्य खंड के उद्देश्य है, अगर कंपनी को उस सीमा रेखा में रहकर कार्य करना है तो निश्चित तौर पर अगर कंपनी उस सीमा क्षेत्र का उल्लंघन करती है, उस सीमा रेखा के बाहर जाती है, तो उसका जो कार्य होगा वो अल्ट्रा वायरस होगा। ठीक है, यानी हम ये कह सकते हैं कि अगर कोई कंपनी संगम ज्ञापन में बताए गए अपने उद्देश्यों से बाहर जाकर कोई काम करती है तो उस कार्य को अधिकारातीत कार्य कहते हैं, अल्ट्रा वायरस कहते हैं। संगम ज्ञापन का कार्य जो होता है वो कंपनी के उद्देश्यों को सरल स्पष्ट करना होता है और कम शब्दों में सीमित करना होता है, ताकि उसे पढ़ने वाला व्यक्ति ये जान सके कि कंपनी का जो दायरा है, क्षेत्र है, वो क्या है। और जब कंपनियों का कार्यक्षेत्र निर्धारण हो जाता है तो न्यायालयों का यह कार्य होता है कि कंपनी के कार्य को इस प्रकार सीमित किया जाए कि वे अपने उद्देश्य खंड के बाहर न जा सकें। अगर जाते हैं तो वो अल्ट्रा वायरस है। लक्ष्मण स्वामी मुदलियार वर्सेस एलआईसी का एक मामला है। इस मामले में एक बीमा कंपनी को संगम ज्ञापन के अनुसार खैराती, हितकारी या जनसाधारण हेतु दान करने की शक्ति थी, लेकिन निदेशकों ने एक ऐसे ट्रस्ट को दान कर दिया जो कि तकनीकी एवं व्यापार को बढ़ावा देने के लिए कार्य करती थी। अब न्यायालय ने ऐसे दान को अल्ट्रा वायरस घोषित कर दिया। ठीक है, क्यों? क्योंकि जो उद्देश्य था वो था कि खैराती, हितकारी या जनसाधारण हेतु दान किया जाएगा। और दान किसको किया गया? दान एक ऐसे ट्रस्ट को किया गया जो कि तकनीकी एवं व्यापार को बढ़ावा देती थी। तो दोनों का जो, जो ऑब्जेक्ट है वो अलग हो गया, इसलिए न्यायालय ने इस दान को अल्ट्रा वायरस घोषित किया। ठीक है, अच्छा, अब मान लीजिए परिस्थितियां ऐसी आती हैं कि जो ऑब्जेक्ट है, जो उद्देश्य है, उसमें हम परिवर्तन करना चाहें, यानी कंपनी उस उद्देश्यों में अपना परिवर्तन करना चाहे, तो उसके लिए क्या प्रावधान है? तो इसके लिए प्रावधान धारा तेरह उपधारा आठ में बताया गया है। और बहुत ही सामान्य रूप से अगर हम पॉइंट्स बना लें तो हम कह सकते हैं कि एक कंपनी जिसने अपनी पूंजी प्रॉस्पेक्टस के माध्यम से पब्लिक से ली हो, ठीक, एक कंपनी जिसने अपनी पूंजी प्रॉस्पेक्टस के माध्यम से पब्लिक से ली हो, और जिसने उस पूंजी का प्रयोग नहीं किया है, वह अपने उद्देश्यों को केवल विशेष प्रस्ताव द्वारा ही बदल सकती है। तीन बातें हैं। पहला, जिसने एक कंपनी जिसने अपनी पूंजी प्रॉस्पेक्टस के माध्यम से पब्लिक से ली हो, ठीक। दूसरा, उसने उस पूंजी का अभी प्रयोग न किया हो। तीसरा, तो वह अपने उद्देश्यों को केवल विशेष प्रस्ताव के द्वारा ही बदल सकती है। ऐसे परिवर्तन को विशेष प्रस्ताव पारित होने के 30 दिनों के अंदर रजिस्ट्रार के यहाँ धारा 13 उपधारा 10 में रजिस्टर कराना होगा। जब रजिस्टर हो जाएगा तो उसके पश्चात ये परिवर्तन प्रभावी हो जाएगा। ठीक है, यानी जब परिवर्तन हुआ, उस परिवर्तन के लिए जो विशेष प्रस्ताव पारित हुआ तो उस प्रस्ताव के पारित होने के 30 दिनों के अंदर रजिस्ट्रार के यहाँ धारा तेरह दस में रजिस्टर्ड होगा ये बात। और जब रजिस्टर्ड हो जाएगा तो उसके पश्चात वो परिवर्तन प्रभावी हो जाएगा। कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो ऐसे परिवर्तन से के लिए राजी ना हो, तो ऐसे शेयरधारक जो ऐसे परिवर्तन से सहमत नहीं होंगे उनके पास कंपनी को छोड़ने का विकल्प होगा, यानी यदि वो चाहें तो कंपनी को छोड़ करके जा सकते हैं। अब consequence of ultra vires transaction, यह भी जानिए कि जो अधिकारातीत कार्य हैं इन कार्यों का परिणाम क्या होगा। यानी कंपनी अगर अल्ट्रा वायरस हो गई, कंपनी ने अल्ट्रा वायरस काम कर दिया, तो फिर उस काम का परिणाम क्या होगा। ठीक है, यह consequence of ultra vires transactions. तो पहला है इंजंक्शन यानी निषेधाज्ञा। तो जो पहली बात है वो तो ये है कि जब एक रजिस्ट्रीकृत कंपनी के सदस्य कंपनी के कंपनी का जो ऑब्जेक्ट क्लास है उसका उससे अल्ट्रा वायरस हो जाते हैं, तो जो कंपनी के सदस्य हैं वो कम उनके पास ये पावर है कि वह कंपनी को उसके उद्देश्यों तक सीमित रखें। क्योंकि जब भी कोई कंपनी अल्ट्रा वायरस होती है तो उसका कोई भी सदस्य न्यायालय से इंजंक्शन ला करके, निषेधाज्ञा ला करके उस कंपनी को ऐसा कार्य करने से रोक सकता है। दूसरा, पर्सनल लाइबिलिटी ऑफ डायरेक्टर्स यानी निदेशकों का व्यक्तिगत दायित्व। तो जो ऑब्जेक्ट क्लास है उसके अनुसार निदेशकों का यह कर्तव्य है कि जो कंपनी का पूंजी है उसे केवल उसी उद्देश्य में लगाएँ जो कि उसके ऑब्जेक्ट क्लास में दिया गया है। यदि कंपनी की पूंजी अल्ट्रावायरस कार्यों में लगती है तो फिर उस पूंजी को कंपनी को वापस करने के लिए जो निदेशक होंगे उनका व्यक्तिगत दायित्व होगा और उस व्यक्तिगत दायित्व के आधार पर उनसे उस पूंजी को वसूला जाएगा। कोई भी अंशधारक अपने नाम से कंपनी को पक्षकार बनाए बिना निदेशकों के खिलाफ कंपनी के ऐसे धन के लिए वाद ला सकता है जो कि उन्होंने अपने शक्ति से बाहर जाकर खर्च किया हो। इसके बाद अल्ट्रा वायरस एक्वायर्ड प्रॉपर्टी यानी अधिकारातीत अर्जित संपत्तियां। तो यदि कंपनी ने अल्ट्रा वायरस होकर के कोई प्रॉपर्टी खरीदी हो तो ऐसी प्रॉपर्टी पर कंपनी का जो स्वामित्व होता है वो सुरक्षित रहता है, क्योंकि वो प्रॉपर्टी तो कंपनी के पूंजी से ही खरीदी गई। तो अल्ट्रा वायरस होकर के भी अगर हम प्रॉपर्टी अर्जित करते हैं तो वह जो प्रॉपर्टी है उस पर कंपनी का स्वामित्व सुरक्षित रहेगा, क्योंकि जो मुख्य बात है वो ये है कि वह प्रॉपर्टी कंपनी के पैसे से खरीदी गई, कंपनी के पूंजी से खरीदी गई। ठीक है, तो यानी जो अल्ट्रा वायरस प्रॉपर्टी है उस पर कंपनी का स्वामित्व माना जाएगा। उसके बाद अल्ट्रा वायरस कॉन्ट्रैक्ट यानी अधिकारातीत जो संविदाएं हैं, तो जो अधिकारातीत संविदाएं हैं वो पूर्ण रूप से शून्य होती हैं, वाइड होती हैं। ठीक है, यानी कंपनी के अधिकार क्षेत्र से बाहर जा कर के कोई संविदा की गई हो, यानी जो ऑब्जेक्ट क्लास में ऑब्जेक्ट्स बताए गए हैं उन ऑब्जेक्ट्स को इग्नोर करके कोई संविदा, कोई कॉन्ट्रैक्ट किया गया हो तो वह कॉन्ट्रैक्ट जो होगा वो शून्य होगा, वाइड होगा, उसका कोई विधिक प्रभाव नहीं होगा, उस कॉन्ट्रैक्ट का कोई भी विधिक प्रभाव नहीं होगा। और जो अल्ट्रा वायरस कॉन्ट्रैक्ट हैं उन पर के उनके विरुद्ध केवल यही आपत्ति नहीं होती है कि कंपनी को ऐसी संविदा करनी ही नहीं चाहिए थी, बल्कि यह भी है कि ऐसी संविदा करने की शक्ति ही कंपनी के पास नहीं थी। तो जब ऐसी संविदा करने की शक्ति कंपनी के पास नहीं थी तो फिर वो संविदा की वैधता का प्रश्न ही नहीं उठता। यहाँ जो प्रश्न है वो कंपनी की क्षमता और शक्ति का है, इसलिए अधिकारातीत जो संविदाएं हैं वे आरंभ से ही शून्य हैं।
ठीक है, अब हम आते हैं लायबिलिटी क्लास पर, यानी दायित्व खंड, कि दायित्व का निर्धारण किस प्रकार से होगा। तो जो दायित्व खंड है वो अधिनियम की धारा चार सेक्शन फोर सबसेक्शन वन डी से स्पष्ट होता है। यह जो खंड होता है दायित्व खंड, इसमें सदस्यों के दायित्व को निर्धारित किया जाता है। यदि दायित्व अंशों के द्वारा निर्धारित है तो कहा जाएगा कि सदस्यों का दायित्व अंशों द्वारा सीमित है। ठीक है, तो ये जो लाइबिलिटी है कंपनी की, इसको आसान करने के लिए हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि लाइबिलिटी को दो तरीके से हम फिक्स करते हैं। ठीक है, liability fixed by share and liability fixed by guarantee. Liability fixed by share, तो सीधी सी बात है, जिस सदस्य के पास जितना शेयर होगा वो उतना मूल्य देने के लिए उत्तरदायी होगा। ठीक है, liability fixed by share means जिस सदस्य के पास जितना शेयर होगा वह उतना मूल्य देने के लिए उत्तरदायी होगा। And liability fixed by guarantee मतलब यह तय कर दिया जाएगा कि कंपनी का जब परिसमापन होगा, वाइंडिंग अप जब होगी कंपनी की, तो प्रत्येक सदस्य कितना रुपए देने के लिए बाध्य होगा। ठीक है, यानी जब लायबिलिटी फिक्स बाय गारंटी की बात हम करते हैं तो इसमें यह तय कर दिया जाता है कि जब कंपनी का परिसमापन होगा, वाइंडिंग अप होगा, तो प्रत्येक सदस्य कितना रुपया देने के लिए बाध्य होगा। ऐसा जो दायित्व है वह सदस्य के हट जाने के बाद भी एक वर्ष तक बना रहता है। यानी यदि परिसमापन उसके सदस्यता से हट जाने के बाद प्रारंभ होता है और उसके सदस्यता से हटे हुए एक वर्ष हो चुका है तो उसका दायित्व कुछ नहीं होगा, लेकिन यदि एक वर्ष नहीं हुआ है तो फिर उसका दायित्व रहेगा। इसके बाद कैपिटल क्लॉज यानी पूंजी खंड, जो कि सेक्शन फोर वन ई में बताया गया है। यह जो खंड होता है, ये जो क्लॉज होता है, यह भी एक महत्वपूर्ण खंड है और इस खंड का जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन का ये जो आखिरी खंड है, इसका महत्व इसलिए ज़्यादा हो जाता है क्योंकि इस खंड में कंपनी की पूंजी का वर्णन होता है।
इसमें यह वर्णन रहता है कि जो कंपनी की पूंजी है उसको कितने शेयर में बांटा जाएगा और जो शेयर होगा उस शेयर का मूल्य कितना होगा। ठीक है, यानी संगम ज्ञापन का ये जो अंतिम खंड है इसमें जितनी पूंजी से कंपनी स्थापित होना चाहती है उतना धन बताया जाता है और यह भी बताया जाता है कि पूंजी कितने प्रकार की कितने अंशों में विभाजित होगी और जो विभाजन होगा उस विभाजन के अनुसार प्रत्येक अंश का मूल्य कितना होगा। तो इस तरीके से कैपिटल क्लास में कंपनी की पूंजी के बारे में वर्णन रहता है। उसके पश्चात संगम ज्ञापन का जो अंत होता है वो सब्सक्रिप्शन यानी अभिदान के द्वारा होता है। तो संगम ज्ञापन के अंत में सदस्यों की तरफ से घोषणा की जाती है और उनके हस्ताक्षर होते हैं और इस तरीके से संगम ज्ञापन कंप्लीट होता है, पूरा होता है। ठीक है बच्चों, आप टेक्स्ट बुक्स के माध्यम से और बेयर प्रोविजंस के माध्यम से इस बात को समझने का प्रयास करिए। कहीं कोई कंफ्यूजन होगा तो हम इस पर फिर डिस्कस करेंगे। उसके बाद फिर हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। Thank you.